नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। भाषा विज्ञान के अंतर्गत आज हम भाषा की प्रकृति एवं संरचना इस अध्याय के अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक है वह है भाषा व्यवस्था और भाषा व्यवहार। तो यह आपके पाठ्यक्रम में होगा, देख लीजिएगा। भाषा व्यवस्था को कहते हैं लैंग्वेज सिस्टम और भाषा व्यवहार को कहते हैं लैंग्वेज बिहेवियर। भाषा व्यवस्था का एक नाम और है भाषा, और भाषा व्यवहार को हम कहते हैं वाक। या फिर आपने पढ़ा होगा लैंग एंड पैरोल, तो यह फ्रांसीसी शब्द है, तो यह सब एक ही चीज है। भाषा व्यवस्था या फिर भाषा या फिर लैंग एक ही शब्द है, इसका मीनिंग एक जैसा होता है। और भाषा व्यवहार, वाक और ला पैरोल, ये इनका अर्थ एक ही होता है। तो आज हम पढ़ेंगे भाषा व्यवस्था। ब्रैकेट में मैंने यहाँ पर लिख दिया है भाषा व्यवस्था को भाषा भी बोलते हैं और लैंग भी बोलते हैं। भाषा व्यवहार को क्या बोलते हैं? वाक बोलते हैं या फिर ला पैरोल भी बोलते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं इसको। सामान्यतः भाषा को जो एक व्यवस्था के रूप में भाषा भाषियों के मस्तिष्क में होती है तथा उसके प्रयुक्त रूप को जो बोला और लिखा जाता है एक मानते हैं, किंतु वास्तविकता यह है कि दोनों में अंतर है। मतलब आमतौर पर हम समझते हैं कि जो भाषा हमारे दिमाग में है, जो भाषा हमारे मस्तिष्क में है और जो भाषा हम बोल रहे हैं या फिर लिख रहे हैं, दोनों एक हैं। लेकिन वास्तव में भाषा वैज्ञानिक दृष्टिकोण से दोनों में बहुत ही फर्क होता है, अंतर होता है। भाषा विज्ञान में पहली को भाषा कहते हैं और दूसरे को वाक। मतलब वह भाषा जो हमारे मस्तिष्क में विद्यमान है उसे हम कहते हैं भाषा, या इसे कहते हैं लैंग। फ्रांसीसी में इसको कहते हैं ला लैंग। तो भाषा विज्ञान में जो हम, जो भाषा हमारे दिमाग में है, मस्तिष्क में है, उसे हम कहते हैं भाषा। और दूसरा जो भाषा का मौखिक रूप है, जो भा, जिस भाषा में हम बात करते हैं उसे कहते हैं वाक। जिस भाषा में हम बात करते हैं उसे कहते हैं वाक। अब आधुनिक भाषा विज्ञान के जनक किसे माना जाता है? फर्दिनेंड द सस्यूर को आधुनिक भाषा विज्ञान का जनक माना जाता है। उनके दो शिष्य थे, बैली और सेचेहाय। तो इन्होंने इनके जो भाषण थे उनको उनका किस प्रकार प्रकाशित करवाया था? कोर्स डी लिंग्विस्टिक जनरल नाम से उनके भाषणों को संपादित कर 1916 ईस्वी में पुस्तक के रूप में सबके सामने रखा। इन्होंने समय समय पर जो भाषण दिए थे, जो भाषा वैज्ञानिक थे फर्दिनेंड द सस्यूर, उनके दो शिष्य थे, उन्होंने अपने गुरु के भाषण को संपादित करके 1916 ईस्वी में पुस्तक के रूप में प्रकाशित किया था। और इस पुस्तक में दो टर्म आए थे, दो शब्द ऐसे आए थे। सस्यूर की पुस्तक में कुछ सार्थक युग्मों को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त हुआ। सार्थक युग्म मतलब दो दो शब्द, जिनमें से ला लैंग और ला पैरोल प्रमुख हैं। अब ला लैंग और ला पैरोल फ्रांसीसी भाषा के शब्द हैं, इसका इंग्लिश क्या होगा?
इंग्लिश में ला लैंग को कहते हैं लैंग्वेज और ला पैरोल को कहते हैं स्पीच। तो ला लैंग और ला पैरोल को हिंदी में प्रायः भाषा और वाक के नाम से जाना जाता है। तो हिंदी में ला लैंग को कहते हैं भाषा और ला पैरोल को कहते हैं वाक। इसके लिए प्रणालीबद्ध भाषा और प्रक्रियामूलक भाषा भी प्रस्तुत किया गया है। कुछ किताबों में यह भी लिखा गया कि ला लैंग को बोलेंगे प्रणालीबद्ध भाषा और ला पैरोल को बोलेंगे प्रक्रियामूलक भाषा। परंतु वर्तमान में ला लैंग को बोला जाता है भाषा व्यवस्था और ला पैरोल को बोला जाता है भाषा व्यवहार। अब हम इन दोनों में अंतर का अध्ययन करेंगे तो यह टर्मिनोलॉजी आपको आना चाहिए। परीक्षा में यदि लैंग पूछता है या फिर पैरोल पूछता है या फिर परीक्षा में बोलता है भाषा और वाक में क्या अंतर है, लैंग और पैरोल में क्या अंतर है, या फिर भाषा व्यवस्था और भाषा व्यवहार में क्या अंतर है, तो कोई भी प्रश्न हो यही उत्तर आपका रहेगा। हिंदी की कुछ पुस्तकों में ला लैंग के लिए भाषा शब्द का प्रयोग किया गया है और ला पैरोल के लिए वाक शब्द का प्रयोग किया गया है, जिसका आधार अंग्रेजी के शब्द लैंग्वेज और स्पीच है। अंग्रेजी में ला लैंग को बोलते हैं, ला लैंग को बोलते हैं लैंग्वेज और ला पैरोल को बोलते हैं स्पीच। अब सस्यूर का क्या मानना है? सस्यूर जो भाषा वैज्ञानिक है फ्रांसीसी, इनका क्या मानना है कि भाषा एक सामाजिक वस्तु है परंतु वह गतिशील है। क्योंकि भाषा का प्रयोग हम समाज में रहकर करते हैं तो भाषा एक सामाजिक वस्तु है परंतु वह गतिशील है, वह परिवर्तनशील है। परिवर्तन उसकी अनिवार्य नियति है, मतलब भाषा में परिवर्तन अनिवार्य है। इसीलिए उन्होंने भाषा के एक पक्ष को संस्थागत माना तथा उसे भाषा व्यवस्था कहा। मतलब उनके अनुसार भाषा के दो पक्ष होते हैं, एक तो होती है संस्थागत जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, इसे कहते हैं भाषा व्यवस्था। मतलब भाषा का जो व्याकरण है, भाषा भाषा की जो ध्वनि है, जो संकेत है, वे कभी परिवर्तित नहीं होते, स्थायी होते हैं, इसे कहा जाता है भाषा व्यवस्था। दूसरी ओर परिवर्तनशील होने के कारण भौतिक धरातल पर वैयक्तिक स्तर पर भाषा भेद की भाषा की अनिवार्यता अनिवार्य नियति है और इसे संस्यूर भाषा व्यवहार कहते हैं। लेकिन जो भाषा का जो व्यवहारिक पक्ष है, जिस भाषा को हम प्रयोग में लाते हैं तो अलग अलग व्यक्ति उसी भाषा को अलग अलग रूप में बोलता है। जैसे कोई तमिल भाषा भाषी है, तेलुगु भाषा भाषी, वह जो हिंदी बोलेगा तो उस हिंदी में क्या है, थोड़ा सा कुछ ना कुछ परिवर्तन हो जाता है। जबकि भाषा तो वैसी रहती है, भाषा का जो व्याकरण है, भाषा की जो ध्वनि है, जो संकेत चिन्ह सब वैसे ही रहते हैं, लेकिन जो बोलने का तरीका है, बोलने की शैली या लहजा है, वह बदल जाता है। इसे कहते हैं सस्यूर भाषा व्यवहार। अब भाषा व्यवहार मतलब लैंग्वेज सिस्टम, अब भाषा व्यवस्था, भाषा व्यवस्था मतलब होता है लैंग्वेज सिस्टम और भाषा व्यवहार मतलब होता है लैंग्वेज बिहेवियर। इनमें क्या अंतर होता है, यह जो हमारा आज का टॉपिक है, इसमें क्या अंतर है। अब पहला है भाषा व्यवस्था।
जिसे हम कहते हैं भाषा या फिर भाषा व्यवस्था, एक ऐसी व्यवस्था है जो किसी भाषा के सभी बोलने वालों के मस्तिष्क में भाषिक क्षमता के रूप में विद्यमान होती है। किंतु भाषा व्यवहार या फिर वाक भाषा का व्यवहृत या प्रयुक्त रूप है। पहला अंतर तो यह है कि जो भाषा व्यवस्था है, जो भाषा की जो संरचना, जो प्रणाली है भाषा की, वह हमारे मस्तिष्क में रहती है। तो मस्तिष्क में यह भाषिक क्षमता के रूप में विद्यमान रहती है, इसे हम कहते हैं भाषा व्यवस्था। परंतु जो भाषा व्यवहार है, जो वाक है, वह भाषा का व्यवहृत या प्रयुक्त रूप है। जिस भाषा में हम बोल, जिस भाषा को हम बोलते हैं, जिस भाषा को हम प्रयोग में लाते हैं, जिस भाषा का हम व्यवहार करते हैं, उसे हम कहते हैं भाषा व्यवहार अथवा वाक। तो भाषा व्यवस्था दिमाग में रहती है अमूर्त रूप में, और भाषा व्यवहार क्या है, मूर्त रूप में हमारे सामने आती है, यह प्रयोग करते हैं जिसको हम। इस तरह भाषा व्यवस्था अथवा भाषा की सत्ता मानसिक होती है। भाषा व्यवस्था कहाँ विद्यमान होती है? मस्तिष्क में विद्यमान होती है, इसकी सत्ता मानसिक होती है तथा वह अमूर्त होती है, हमारे दिमाग के अंदर रहती है, जो दिखाई नहीं देती, जो सुनाई नहीं देती। परंतु जो भाषा व्यवहार है, वाक की सत्ता भौतिक होती है, वह बोली और सुनी जाती है। परंतु जब भाषा को हम व्यवहार में लाते हैं, प्रयोग में लाते हैं, तब हम उसे बोलते हैं और उसको सुनते हैं। तो यह भाषा का व्यवहारिक पक्ष है। अतः भाषा की तुलना में वह मूर्त होती है। तो भाषा की तुलना में यह जो है, भाषा व्यवहार जो है, यह मूर्त होती है। इसके बाद तीसरा है, भाषा व्यवस्था अथवा भाषा समाज सापेक्ष होती है। तो भाषा व्यवहार व्यक्ति सापेक्ष। अब भाषा व्यवस्था समाज सापेक्ष होने का मतलब यह है, समाज ने भाषा को जन्म दिया है और उसका व्याकरण, उसके नियम कानून निर्धारित किए हैं। तो यह जो भाषा व्यवस्था है समाज के सापेक्ष होती है, मतलब यह कभी बदलती नहीं, यह मानक होती है, स्टैंडर्ड होती है। लेकिन जो भाषा का जो व्यवहार करने वाले व्यक्ति अलग अलग होते हैं, अलग अलग व्यक्ति उसी भाषा का जो प्रयोग है अलग अलग तरीके से करते हैं। अतः भाषा व्यवस्था भाषा पूरे समाज की होती है, तो भाषा व्यवहार या वाक प्रत्येक व्यक्ति का अलग अलग होता है। ठीक है, हिंदी कोई भाषा है, समाज के लिए तो हिंदी भाषा है, वह स्थायी है, लेकिन अलग अलग व्यक्ति अपने तरीके से जब उसमें बोलते हैं हिंदी में, तो वह भाषा का प्रायोगिक या व्यवहारिक पक्ष है, इसे कहते हैं वाक, जो कि अलग अलग होता है। मतलब हिंदी तो ठीक है, एक भाषा है, वह समाज की वस्तु है, लेकिन हिंदी का जो प्रयोग करने वाले जो व्यक्ति है अपने अपने शैली, अपने अपने लहजे से बोलते हैं, तो यह भाषा व्यवहार हर व्यक्ति का अलग अलग होता है। तो यही इनमें अंतर है। चौथा अंतर क्या है, इसलिए भाषा व्यवस्था अथवा भाषा समरूपी होती है। सभी भाषा भाषियों के मस्तिष्क में उसका प्राय एक ही रूप होता है, किंतु भाषा व्यवहार वाक्य विषम रूपी होता है। अब मतलब कोई भी भाषा भाषी हो, उनके दिमाग में जो भाषा का रूप रहता है वह तो ठीक है एक जैसा रहता है, उसको नियम कानून प्रणाली सब उसको पता रहता है कि ऐसा है, लेकिन फिर भी जब वो भाषा को प्रयोग में लाते हैं तो हर व्यक्ति अलग अलग तरीके से प्रयोग करता है, बोलने की शैली, लहजा, स्टाइल उसका बदल जाता है। प्रत्येक व्यक्ति द्वारा प्रयुक्त वाक दूसरे व्यक्ति द्वारा प्रयुक्त वाक से अलग होता है। मतलब भले ही भाषा एक ही है, हिंदी भाषा है, लेकिन अलग अलग हिंदी भाषी उसी हिंदी को अलग अलग तरीके से बोलते हैं, अलग अलग व्यक्ति अलग अलग तरीके से बोलते हैं, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति का वाक जो है वह अलग हो जाता है।
इस प्रकार किसी भाषा के सारे वाक अलग अलग होंगे जो उसके विभिन्न भाषा भाषियों द्वारा प्रयुक्त होंगे। जैसे हिंदी भाषा, जो हिंदी भाषा के जो भाषा व्यवस्था है वह तो परिवर्तित नहीं होती है, लेकिन जो इसका भाषा व्यवहार है, जो प्रयोग करने का तरीका है, वह प्रत्येक भाषा भाषी के द्वारा अलग प्रकार से प्रयोग में लाया जाता है। इसके बाद भाषा व्यवस्था या भाषा सूक्ष्म तथा भावात्मक है, जबकि भाषा व्यवहार वाक स्थूल तथा भौतिक होता है। मतलब भाषा की जो व्यवस्था है, जो उसका व्याकरण है, जो उसका मुख्य मापदंड है, वह हमारे मस्तिष्क में विद्यमान रहता है, जो हमको दिखाई नहीं देता। जबकि जब हम भाषा को व्यवहारिक रूप से प्रयोग में लाते हैं, जब भाषा में बोलते हैं, भाषा को बोलते हैं, तब वह हमको सुनाई देता है, इसलिए वह स्थूल तथा भौतिक होता है, उसको हम महसूस कर पाते हैं, समझ पाते हैं, सुन पाते हैं। इस प्रकार छठवां जो अंतर है वह यह है, भाषा व्यवस्था तो भाषा स्थायी है, जबकि भाषा व्यवहार वाक अस्थायी है। मुख से उच्चरित होने और श्रोता के सम्मुख होने पर उसके द्वारा ग्रहण किए जाने के बाद उसका अस्तित्व समाप्त हो जाता, समाप्त हो जाता है। तो भाषा की जो व्यवस्था है, किसी भी भाषा की व्यवस्था स्थायी होती है, यह नष्ट नहीं होता। लेकिन जो भाषा का व्यवहार है वाक, जैसे मैं बोल रहा हूं, मेरे बोलने के पश्चात आप उसको सुनेंगे और सुनने के पश्चात यह खत्म हो जाता है, इसका अस्तित्व समाप्त हो जाता है। तो जैसे कोई श्रोता, कोई वक्ता बोल रहा है, वक्ता ने अपनी बात कही, श्रोता ने बात को सुन लिया और वह खत्म हो गया, तो यह समाप्त हो जाता है, अस्थायी है। जबकि भाषा का जो व्याकरण है, भाषा की जो व्यवस्था है, जो उसकी संरचना है, वह स्थायी होती है। इसके बाद सातवां है, भाषा व्यवस्था भाषा की सत्ता मानसिक होती है, जबकि भाषा व्यवहार वाक्य सत्ता भौतिक अर्थात उच्चारण में होती है। इस दृष्टि से इन्हें स्वनिम और संस्वन के समानांतर माना जा सकता है। तो हम जैसे भाषा जो ये हमारे दिमाग में होती है तो इसको स्वनिम कह सकते हैं, जो हम सुनते हैं, जो बोल रहे हैं, उसको हम बोलते हैं संस्वन के बराबर, इसको हम माना जा सकता है। स्वनिम और संस्वन के समानांतर इन्हें माना जा सकता है। इसके ऊपर मैं बाद में वीडियो लेकर आऊंगा, तब इसको बहुत अच्छे से आप समझ पाएंगे, स्वनिम और संस्वन को। इसके बाद भाषा व्यवस्था भाषा सामाजिक होने के कारण संस्थागत है या व्यक्ति निरपेक्ष है, वक्ता की निजी इच्छा इसे प्रभावित नहीं करती। इसके विपरीत भाषा व्यवहार वाक वैयक्तिक है, व्यक्ति सापेक्ष है। जो भाषा की जो व्यवस्था है वह संस्थागत है, समाज ने उसे जन्म दिया है, समाज ने उसके नियम कानून मापदंड निर्धारित किए गए हैं। यह व्यक्ति निरपेक्ष है, मतलब व्यक्तियों से इसका कोई लेना देना नहीं है। किसी व्यक्ति के लिए हिंदी के व्याकरण या नियम कानून बदलेंगे नहीं, या लेकिन वक्ता की निजी इच्छा इसे प्रभावित नहीं कर सकती। भाषा के जो मापदंड है, भाषा का जो व्याकरण है, संरचना है, वह वैसी रहेगी यथावत। जबकि भाषा का जो व्यवहार है, भाषा के जो प्रयोग करने वाले व्यक्ति हैं, अलग अलग व्यक्ति हैं, वे अपने अपने तरीके से उसको व्यवहार में लाते हैं। इसलिए यह भाषा का जो प्रयोग है, जो भाषा व्यवहार है, वह व्यक्ति सापेक्ष है, जबकि भाषा व्यवस्था समाज सापेक्ष है, संस्थागत है।
अर्थात इसका कहने का मतलब यह है कि व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार भी उसमें परिवर्तन का प्रयास करता है अथवा कर सकता है। मतलब कोई व्यक्ति बोलने वाला है, उसका मूड कैसा है, उसका निजी संदर्भ कैसा है, श्रोता की भूमिका कैसी है, उनकी शारीरिक एवं मानसिक स्थिति कैसी है, वक्ता एवं श्रोता की, देश काल और परिस्थिति का दबाव उसे नियंत्रित और प्रभावित करता है। इस प्रकार भाषा व्यवहार वाक की मूल प्रकृति, भाषा व्यवहार अथवा वाक की मूल प्रकृति नव प्रवर्तन कार्य होती है। कहने का तात्पर्य है कि जो बोलने वाला जो व्यक्ति है, जो किसी भाषा में अपनी बात रखता है, हिंदी या फिर किसी अन्य भाषा में जो अपनी बात कह रहा है, उस व्यक्ति की मानसिक स्थिति कैसी है, उसका मूड कैसा है, वह कहाँ बोल रहा है, किससे बोल रहा है, किस देश काल परिस्थिति एवं वातावरण में बात कर रहा है, वो उसके वाक को प्रभावित करता है, उसके भाषा व्यवहार को प्रभावित करता है। भाषा की व्यवस्था तो नहीं बदलती है, लेकिन भाषा का व्यवहार व्यक्ति सापेक्ष होता है, जो व्यक्ति व्यक्ति के अनुसार बदल जाता है। तो यह एक अंतर है। इसके बाद नौवां जो है, भाषा व्यवहार अर्थात वाक। भाषा व्यवस्था भाषा पर ही आधारित होता है। ठीक है कि हम जिस भाषा का प्रयोग प्रयोग में लाते हैं वह किस पर निर्भर करता है, भाषा की व्यवस्था पर भी निर्भर करता है। परंतु भाषा व्यवस्था अर्थात भाषा की जानकारी भी भाषा व्यवहार वाक के माध्यम से ही हो पाती है। कहने का तात्पर्य है, भले ही ये दोनों हमको अलग अलग प्रतीत होते हैं, लेकिन भाषा व्यवस्था जो भाषा व्यवहार है भाषा व्यवस्था पर निर्भर करती है, उसी प्रकार भाषा व्यवस्था भी भाषा व्यवहार पर निर्भर करती है। दोनों एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। इसके बाद जो दसवां अंतर है, यह होता है भाषा व्यवस्था तथा भाषा प्रकृति में मूल्य परक होने के कारण अमूर्त एवं रूप परक होती है। इसका तात्पर्य है कि इसके निश्चित मूल्य होते हैं, निश्चित मापदंड होते हैं। भाषा व्यवस्था अर्थात भाषा के कुछ निश्चित मापदंड होते हैं, कुछ निश्चित नियम कानून होते हैं, जिसके आधार पर वह हमारे मस्तिष्क में मस्तिष्क में विद्यमान होते हैं, जो परफेक्ट होते हैं। इसको सस्यूर ने शतरंज के खेल का उदाहरण देकर समझाया है। क्या कहते हैं सस्यूर? शतरंज के मोहरे किसी भी धातु के हों, प्यादा एक ही घर चलता है, हाथी सीधा और घोड़ा ढाई घर चलता है, हाथी सीधा और घोड़ा ढाई घर चलता है। इसी प्रकार किसी भाषा की किसी ध्वनि जैसे क या ख अथवा उसके रंग नाम, रंगों के नाम जैसे कि रेड येलो की अपनी सार्थकता उसके भौतिक उपादानों में न होकर उस मूल्य में होती है जिसे भाषा की अपनी व्यवस्था उसे प्रदान करती है। इसके विपरीत भाषा व्यवहार वाक अथवा प्रकृति में स्थिति परक होने के कारण मूर्तमान एवं अभिव्यक्ति परक होता है। कहने का तात्पर्य है, जैसे शतरंज के मोहरे हैं, इसमें मोहरों के लिए नियम कानून तय है। अब वह मुहर चाहे लकड़ी का बना हो, चाहे लोहा का बना हो, चाहे किसी भी धातु का बना हो, एक प्यादा है एक ही घर चलेगा, हाथी सीधा ही चलेगा और घोड़ा ढाई घर चलेगा, चाहे वह किसी धातु का बना हो। कहने का तात्पर्य है, किसी भी भाषा की जो व्यवस्था है वह क्या है, स्थायी रहती है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता। उसके जो मापदंड है, नियम कानून कायदे हैं, व्याकरण है, वह स्थायी रहती है, वह उसमें चेंज नहीं आता।
जैसे शतरंज के मोहरे किसी भी धातु के हैं उतने ही घर चलेंगे। जैसे कलर रेड है तो रेड ही रहेगा, येलो है तो येलो ही रहेगा, है ना। चाहे अब अब किसी भी वस्तु का कलर रेड हो येलो उससे मतलब नहीं है, जब हम कलर की बात करेंगे तो वह रेड और येलो ही उसे कहेंगे। तो इस प्रकार भाषा की एक अपनी व्यवस्था होती है, भाषा के अपने नियम कानून होते हैं। लेकिन जो भाषा का व्यवहार है, वाक है, वह क्या है, व्यक्ति सापेक्ष होने के कारण वह मूर्तमान होता है, उसको हम महसूस कर पाते हैं, सुन पाते हैं और व्यक्ति के हिसाब से वह बदल जाता है। तो इस प्रकार आपने देखा कि भाषा व्यवस्था और भाषा व्यवहार में क्या अंतर होता है। तो यदि आज का मेरा यह लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के जरूर बताएं। साथ ही यदि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही मैं भाषा विज्ञान के ऊपर मेरा जो सेपरेट प्लेलिस्ट है उसमें जाकर भाषा विज्ञान के सारे लेक्चर्स आप देख सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।